हेलो एंड welcome. इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे पार्ट्स ऑफ स्पीच। ये basicgrammar का थर्ड वीडियो है। लास्ट वीडियो में हमने पढ़ा था सब्जेक्ट एंड प्रेडिकेट। इसमें डिस्कस करेंगे parts of speech. Parts of speech होते क्या हैं? पार्ट्स ऑफ स्पीच जो है एक ऐसे ग्रुप होते हैं जिसमें वर्ड्स को डिवाइड किया जाता है। मीन्स ये एक ऐसे ग्रुप होते हैं जिसमें हम पूरे इंग्लिश के जितने वर्ड्स हैं उनको डिवाइड करते हैं। जैसे पहले Noun है, मैं एग्जांपल दूंगा, Noun है, प्रोनाउन है। मतलब जितने वर्ड्स हैं इंग्लिश में, कुछ वर्ड्स जो है Noun में आते हैं, कुछ प्रोनाउन में आते हैं, कुछ एडजेक्टिव में आते हैं, कुछ वर्ब में आते हैं, कुछ एडवर्ब में आते हैं, कुछ प्रीपोजिशन में आते हैं, कुछ कंजंक्शन में आते हैं, कुछ इंटरजेक्शन में आते हैं। मीन्स सारे इंग्लिश के वर्ड्स, जितने इंग्लिश के वर्ड्स हैं, जितने अल्फाज हैं इंग्लिश के, वो सब इन ग्रुप्स में किसी न किसी ग्रुप को, किसी न किसी ग्रुप में फॉल करते हैं। कुछ जैसे Noun होते हैं, कुछ प्रोनाउन होते हैं। तो ये जो है ये पार्ट्स ऑफ स्पीच हैं, ये पार्ट्स हैं स्पीच के, मतलब वर्ड्स के पार्ट्स हैं, मतलब जो वर्ड्स होते हैं वो इस इन ग्रुप्स में पाए जाते हैं। ठीक है, ये जैसे Noun जो है, हम Noun को डिस्कस करेंगे आज और उसके बाद प्रोनाउन को डिस्कस करेंगे। इसी तरह हम डिस्कस करेंगे जो जो इम्पॉर्टेंट होंगे आपके अंडरस्टैंडिंग के लिए। जब हम मेजर टॉपिक्स पढ़ेंगे उनके अंडरस्टैंडिंग के लिए जो भी इम्पॉर्टेंट पार्ट्स होंगे उनको हम अच्छी तरह डिस्कस करेंगे। तो आपको पता होगा कि कितने पार्ट्स ऑफ स्पीच होते हैं, एट पार्ट्स ऑफ स्पीच होते हैं। कितने होते हैं? एट होते हैं। ये सब Noun है, प्रोनाउन है, एडजेक्टिव है, वर्ब है, एडवर्ब है, प्रीपोजिशन है, कंजंक्शन है और इंटरजेक्शन है। ये हो गए पार्ट्स ऑफ स्पीच। आज हम जो वीडियो में डिस्कस करेंगे अच्छी तरह वो करेंगे डिस्कस Noun को। ठीक है, Noun क्या होता है? Noun जो है, Noun क्या होता है आपको पता होता है, इसको उर्दू में इसम बोलते हैं। Noun जो है ये नाम होता है। किसका नाम? पर्सन का नाम या प्लेस का नाम या थिंग का नाम या इवेंट का नाम, वाकिया का नाम या किसी आइडिया का नाम भी हम बोल सकते हैं। नाम हम ये ना याद रखना है, Noun जो है, Noun क्या है, एक नाम है, नेम। जब Noun आया तो नेम, नेम याद रखना। इसमें अगर आप अच्छी तरह डेप्थ में पढ़ेंगे इसके भी पांच लेक्चर बन जाएंगे Noun, सिर्फ Noun के ही, क्योंकि उतना डेप्थ में हमने जाना नहीं है। हमने सिर्फ मतलब बेसिक्स थोड़े थोड़े क्लियर करने हैं, उसके बाद हमने मेजर टॉपिक्स को पढ़ना है। तो यहाँ पे जो है हमने बोला Noun क्या होता है, Noun is the name of a person, place, thing, idea और इवेंट। तो जैसे हमने राम, राम एक नाम है तो ये एक Noun है। जम्मू एक जगह है, ये एक Noun है। पेन एक चीज़ है, ये एक Noun है। बर्थडे, बर्थडे क्या है, ये एक इवेंट है, इवेंट ये भी एक Noun है। ये याद रखिए, कोई भी नाम हो इस, उसको बोलते हैं Noun. यहाँ तक क्लियर होगा I hope.
अब हम डिस्कस करेंगे कि Noun के कितने काइंड्स हैं, उन काइंड्स को डिस्कस करेंगे। Noun के जो हैं पांच काइंड्स हैं। कितने काइंड्स हैं? पांच काइंड्स। जैसे पहले मैंने बोला था आपको सेंटेंस के कितने काइंड्स हैं, सेंटेंस भी नेचर बेस पे फाइव काइंड्स हैं उसके, तो यहाँ पे Noun के भी फाइव काइंड्स हैं। मतलब, मतलब जितने भी नाम हैं वो डिवाइड किए जाते हैं पांच कैटेगरीज में। पहला न-, जो पहली काइंड जो है इसकी पहली काइंड है प्रॉपर Noun. तो प्रॉपर Noun क्या होता है? कोई भी नाम जो प्रॉपर लिया जाए, मतलब जो भी नाम प्रॉपर लिया जाए, प्रॉपर मतलब प्रॉपर इंसान का नाम लिया जाए, प्रॉपर जगह का नाम लिया जाए, प्रॉपर चीज़ का नाम लिया जाए, उसको बोलते हैं प्रॉपर Noun. अच्छी तरह समझिए, आपने पहले भी पढ़ा होगा I hope, but यहाँ पे हम, हम पूरा कंसेप्ट को क्लियर करेंगे, कोई डाउट नहीं रहना चाहिए। प्रॉपर मतलब मैंने क्या बोला, प्रॉपर, प्रॉपर मतलब किसी, अ, हम बोलेंगे, अ, नाम बोले एपीजे अब्दुल कलाम, हमने नाम लिया बंदे का, ठीक है, और एपीजे अब्दुल कलाम जी का हमने नाम लिया, तो ये है प्रॉपर Noun. जिसे हमने जगह का नाम लिया दिल्ली, दिल्ली जो है जगह का नाम लिया, ये हो गया प्रॉपर Noun, ठीक है। यहाँ पे हमने लिया, अ, नाम ताजमहल, ताजमहल जो है जगह का नाम लिया, तो ये भी है। अगर हम लेंगे नाम, जैसे चीज़ का नाम लेंगे, हम बोलेंगे ब्लैक पेन, ठीक है, ब्लैक पेन, ब्लैक पेन, तो हमने पेन का प्रॉपर नाम लिया ब्लैक, हमने सीधा नाम नहीं लिया पेन, हमने सीधा नाम क्या लिया ब्लैक पेन, तो ये हो गया प्रॉपर Noun. प्रॉपर किसी चीज़ का नाम लेना वो है प्रॉपर Noun. उसके बाद जो इसकी दूसरी काइंड है वो काइंड है, वो काइंड है कॉमन Noun. क्या है? Common Noun. तो कॉमन Noun जो है किसी भी, इसका कॉमन Noun जो है Noun की दूसरी काइंड है, ये is the name of any one of a class, person, place और थिंग। मतलब किसी भी पर्सन का नाम, किसी भी प्लेस का नाम, किसी भी थिंग का नाम। जैसे मैंने, अ, म, प्रॉपर Noun में आपको क्या बोला था, प्रॉपर Noun में मैं, मैंने आपको बोला था राम, मतलब हमने, अ, या डिक-, प्रॉपर Noun में हमने जो नाम लिया था वो नाम लिया था एपीजे अब्दुल कलाम का, वो नाम लिया हमने। तो यहाँ पे हम कॉमन Noun में सीधा मैन बोलते हैं, मैन में बहुत सारे आते हैं, आर्म्स है, ठीक है, इसको बोलते हैं कॉमन Noun. जैसे हमने, अ, प्रॉपर Noun में हमने बोला था दिल्ली, दिल्ली सिटी का नाम बोला था, तो यहाँ पे हम, अ, क्या बोल सकते हैं, सिटी भी बोल सकते हैं, सिटी कोई भी हो सकती है, ये कॉमन Noun है, ठीक है। टाउन मतलब कोई भी कस्बा, बुक कोई भी बुक, डे कोई भी डे, ठीक है। पेन चीज़ अगर ना चीज़ बोलेंगे, पेन कोई भी पेन, मतलब कॉमन Noun किसी भी पर्सन या प्लेस या थिंग का नाम हम बोलते हैं कॉमन Noun, ठीक है। उसके बाद जो थर्ड काइंड है वो है मटेरियल Noun. याद रखिए स्टूडेंट्स, मटेरियल Noun क्या होता है? मटेरियल, मटेरियल क्या होता है? जिससे चीज़ें बनती हैं।
जैसे हम मकान बनाते हैं, बिल्डिंग बनाते हैं, उसके लिए क्या क्या मटेरियल लगता है? उसके लिए जो है मतलब आयरन लगता है, उसके लिए वुड लगता है, उसके लिए सीमेंट लगता है, उसके लिए अलग अलग चीज़ें लगती हैं, ठीक है। वो सब आता है मटेरियल Noun में। क्या आता है? मटेरियल Noun में। तो ये बोलता है is the name of a substance, substance चीज़ of which things are made up, जिससे चीज़ें बनती हैं, वो है मटेरियल Noun. जैसे गोल्ड है, सीमेंट है, वुड है, आयरन है, ये सब चीज़ें जो हैं ये आते हैं मटेरियल Noun में। तो कॉमन Noun आपको पता चल गया, प्रॉपर Noun पता चल गया, मटेरियल Noun अब आपको पता चल गया। मतलब ये Noun जो है, नाम जो है, ये पांच कैटेगरीज में डिवाइड किए गए हैं। तो ये जो है थर्ड कैटेगरी जो थी इसकी मटेरियल Noun था, ठीक है। अब हम पढ़ेंगे नेक्स्ट काइंड जो कि फोर्थ काइंड है इसकी Noun की। फोर्थ काइंड जो है Noun की वो है कलेक्टिव Noun. तो यहाँ से कलेक्टिव से ही आपको पता चल जाता होगा कि कलेक्टिव क्या होता है, ठीक है। कलेक्टिव क्या होता है? कलेक्टिव जो है एक कलेक्शन, मतलब कलेक्ट करना, हम बोलते हैं ना, वो उन चीज़ों को कलेक्ट कीजिए, बुक्स को कलेक्ट कलेक्ट कीजिए, नोट्स को कलेक्ट कीजिए। कलेक्ट होता है इकट्ठा करना। तो ये जो है कलेक्टिव Noun जो रिप्रेजेंट करता है जो इकट्ठी की गई चीज़ें होती हैं, इकट्ठा किया गया होता है, जैसे बहुत सारी चीज़ों का ग्रुप को रिप्रेजेंट करता है ये कलेक्टिव Noun. डिनोट्स, डिनोट्स बताता है the name of several person और things which make a group, उन चीज़ों को ये रिप्रेजेंट करता है जो ग्रुप बनाते हैं। क्या करते हैं? ग्रुप बनाते हैं। जैसे it represents group और क्लास, या ग्रुप को रिप्रेजेंट करता है कलेक्टिव Noun या क्लास को। जैसे कमिटी, वहाँ पे कमिटी लगी है, कमिटी मतलब बहुत सारे लोग होंगे ना, बहुत सारे लोग होंगे तो उन लोगों का ग्रुप है, उसको हम बोलते हैं कमिटी। तो कमिटी जो है ये कौन सा Noun है, अब आपको पता चलना चाहिए। कमिटी Noun है, प्रोनाउन है, वर्ब है, एडवर्ब है, ये क्या है? Noun है। कौन सा Noun है? Collective noun. नेक्स्ट जो है आर्मी। आर्मी में बहुत सारे लोग होते हैं, ठीक है, कमांडर होते हैं, सूबेदार, एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा बहुत सारे होते हैं। तो हम बोल रहे हैं आर्मी, आर्मी जो बोल रहे हैं तो वो पूरा जितने भी आर्मी में आते हैं उन सबको रिप्रेजेंट करता है ये वर्ड। जैसे क्लास, क्लास में बहुत सारे बच्चे हैं, गर्ल्स हैं, बॉयज़ हैं, मॉनिटर है, सेकंड मॉनिटर है, एक्स्ट्रा बहुत सारे हैं, तो उसको जो पूरा रिप्रेजेंट करते हैं वो करते हैं क्लास। क्राउड, क्राउड मतलब झुंड, बहुत सारे झुंड हैं, उनको रिप्रेजेंट करता है क्राउड। तो यहाँ पे कलेक्टिव Noun ऐसा Noun है जो रिप्रेजेंट करता है ग्रुप या क्लास को। यहाँ तक क्लियर। अब नेक्स्ट में आते हैं, यहाँ पे है अब्स्ट्रैक्ट Noun. अब्स्ट्रैक्ट Noun क्या होता है? अब्स्ट्रैक्ट Noun ऐसा Noun होता है जिसको हम जिसको हम टच ना कर पाएँ, मतलब जिस वो नाम होता है जिसको हम टच ना कर पाएँ, टच ना कर पाएँ, जितना जैसे मतलब ब्लैक बोर्ड इसको टच कर पाते हैं, टेबल को टच कर पाते हैं, चेयर को टच कर पाते हैं। अब्स्ट्रैक्ट Noun एक ऐसा Noun है जिसको हम टच ना कर पाएँ। Is the name of quality, किसी क्वालिटी का नाम, किसी स्टेट का नाम, स्टेट मतलब रियासत नहीं, दूसरी स्टेट रहना, किसी एक्शन का नाम, यह है अब्स्ट्रैक्ट Noun. जैसे क्वालिटी की हम बात करेंगे क्वालिटी ऑनेस्टी, ऑनेस्टी क्या है? ईमानदारी। ईमानदारी एक क्वालिटी है, ये क्या है? ये भी एक Noun है। कौन सा Noun है? अब्स्ट्रैक्ट Noun है। क्लेवरनेस, क्लेवरनेस क्या है? ये भी एक क्वालिटी है, ये भी एक क्वालिटी है जो जिसको चालाकी बोलते हैं, ठीक है, ये भी एक क्या है? अब्स्ट्रैक्ट Noun. उसके बाद पॉवर्टी, पॉवर्टी होता है गुर्बत, मतलब गुर्बत क्वालिटी है या स्टेट है? ये स्टेट है रहना, मतलब वहाँ पे हम मतलब पॉवर्टी, वो पॉवर्टी में है, वो गुर्बत में है, तो गुर्बत एक स्टेट है, गुर्बत में रहना, ठीक है। तो ये पॉवर्टी जो है ये क्या है? ये एक अब्स्ट्रैक्ट Noun है। प्लेजर, प्लेजर भी एक अब्स्ट्रैक्ट Noun है, ठीक है। प्लेजर भी एक क्या है? एक स्टेट में आता है, या मतलब किस में रह रहा है वो? प्लेजर में रह रहा है, खुशी में है, ठीक है, ये भी है, बोलते हैं स्टेट में है। हैप्पीनेस, वो खुशी में है, ठीक है, तो ये भी एक स्टेट में आता है। लाफ्टर, मूवमेंट, मूवमेंट क्या होता है? मूवमेंट मतलब टच कर सकते हैं हम, देख सकते हैं? नहीं, ये बोल सकते हैं मूवमेंट, तो ये एक एक्शन है। लाफ्टर भी एक एक्शन है। तो मतलब कि अब्स्ट्रैक्ट Noun एक ऐसा Noun होता है जो क्वालिटी को बताता है, स्टेट को बताता है और एक्शन को बताता है। जैसे हमने अभी डिस्कस किया, ईमानदारी, चालाकी, गुर्बत, खुशी है, हंसी, हंसी है ना, हंसी को भी बोल सकते हैं अब्स्ट्रैक्ट Noun, मूवमेंट, ठीक है। तो ये सब जो है क्या है? अब्स्ट्रैक्ट Noun है। तो अब आपको क्वेश्चन कैसे आ सकते हैं? ये तो मतलब आपके मतलब इस सिलेबस में नहीं है, ट्वेल्थ क्लास के सिलेबस में, मगर ये आपको बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आगे कहीं एग्जाम देंगे नीट का, या आगे कहीं एग्जाम देंगे जहाँ पे आपको इंग्लिश आएगी एसएसबी में या कॉम्पिटिटिव में, वहाँ आपको जो है पूछा जाएगा, लाफ्टर दिया होगा तो बोला, बोलेंगे ये Noun है या प्रोनाउन है या वर्ब है या एडवर्ब है, किस में आता है। जैसे मैंने आपको पहले ही बोला कि हर एक वर्ड इंग्लिश का किसी न किसी मतलब पार्ट्स ऑफ स्पीच में आता है, तो आपको पता नहीं होगा लाफ्टर किस में आता है। यहाँ पे आपको पता चल गया कि लाफ्टर जो है अब्स्ट्रैक्ट Noun में आता है, ये ताकि ये Noun है। अगर आपको बोला जाएगा कि ये क्लास किस में आता है, क्लास Noun है, प्रोनाउन है, वर्ब है, एडवर्ब है, क्या है, तो ये आपको क्लियर होना चाहिए। ये कलेक्टिव Noun है, ये क्लास को रिप्रेजेंट करता है, बहुत सारे बच्चों को रिप्रेजेंट करता है, क्लास में जितने हैं टीचर है या स्टूडेंट्स हैं, तो ये कलेक्टिव Noun है, ये आपको क्लियर होना चाहिए। क्राउड, क्राउड क्या है? कलेक्टिव Noun है। तो इस तरह जो है आपको क्वेश्चन पूछे जाएंगे आगे। ये मतलब ये हमें लगता है basicgrammar है, मगर बेसिक भी है या हाई लेवल भी है। ये कॉम्पिटिटिव में भी, एग्जाम में भी आते हैं, सेंटेंस में पूछे जाते हैं, तो वहाँ पे आपको पहचानना होता है कि क्लेवरनेस जो है ये कौन सा पार्ट्स ऑफ स्पीच है या कौन सा Noun है, ठीक है। इसी तरह कोई भी मतलब जैसे मैंने आपको, आपको पहले पढ़ाया कि प्रॉपर Noun जो यहाँ पे भाई दिल्ली बोले, दिल्ली कौन सा Noun है, ठीक है। यहाँ पे आपको अगर नेक्स्ट बोलेंगे आपको ये बुक, बुक कौन सा Noun है, मटेरियल Noun है, कॉमन Noun है, प्रॉपर Noun है, ये आपको पता होना चाहिए ये क्या है, कॉमन Noun है। अगर मैं बोलूँगा इंग्लिश बुक, इंग्लिश बुक अगर बोलूँगा वो कौन सा Noun हो जाएगा, वो होगा प्रॉपर Noun, क्योंकि मैंने नाम लिया इंग्लिश वाली बुक। तो इसी तरह जो है हमने आज इस पार्ट्स ऑफ स्पीच को, पार्ट्स ऑफ स्पीच को हमने पढ़ा। पहले पार्ट्स ऑफ स्पीच कितने होते हैं, एट पार्ट्स ऑफ स्पीच होते हैं, इनके नाम हमने पढ़े। उसके बाद Noun पढ़ा, उसके बाद Noun की काइंड, पहली प्रॉपर Noun है, दूसरी कॉमन Noun है, तीसरा मटेरियल Noun है, फोर्थ जो है कलेक्टिव Noun है और फिफ्थ जो है अब्स्ट्रैक्ट Noun है। तो होप आपको समझ आ गया होगा। अगर कोई भी क्वेश्चन हो आप क्वेश्चन पूछिए, ठीक है। I hope आपको अंडरस्टैंड हो गया होगा पूरा जितना मैंने समझाया। तो अगर कोई भी क्वेश्चन हो आप क्वेश्चन पूछ सकते हैं आराम से। और नेक्स्ट जो है हम पढ़ेंगे प्रोनाउन, थोड़ा पढ़ेंगे, उसके बाद हम जो है प्रोनाउन को कंप्लीट थोड़ा सा पढ़ के उसके बाद हम क्या करेंगे, उसके बाद जो है हम टेंसेस पढ़ेंगे, टेंसेस अच्छी तरह पढ़ेंगे हम, ठीक है। I hope आपको समझ आ गया होगा। Thank you.